दोस्त, इस वीडियो में हम बात करेंगे arbitrum का, ARB का। ARB में आपको अभी कैसा मूवमेंट देखने को मिलता है, क्या है इसका सपोर्ट जोन है, क्या है इसका रेजिस्टेंस आपको देखने को मिलेगा। इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे आपके एंट्री के बारे में, आपके टारगेट के बारे में। ARB देखिए कंटिन्यूसली आपको डाउन ट्रेंड में देखने को मिल रहा है और डाउनफॉल का रीजन भी मैंने आपको बताया था कि इन्होंने बियर मार्केट में अपने टोकन अनलॉक करे हैं, जिस वजह से सप्लाई बढ़ गई है, डिमांड कोई खास था नहीं तो प्राइस डाउनफॉल दे रहा है। पर ये आपके पास अपॉर्चुनिटी हो सकती है डिप बाइंग की, क्योंकि ये फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट है। पर रिकवरी आएगी बुल मार्केट में जाके, तो अभी करेक्शन पे आप बाय करेंगे, रिकवरी पे जाके प्रॉफिट बुक करेंगे। तो दोस्त, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि हमारे चैनल से रिलेटेड हर एक अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। साथ ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे टेलीग्राम का लिंक भी मिल जाएगा, मेक श्योर आप हमारे टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें। अब देखिए, अभी अगर हम arbitrum के ओवरव्यू की बात करें तो इसका करंट प्राइस आपको 0.60 के रेंज में देखने को मिलता है, 0.7% का अपसाइड मूवमेंट है। अगर इसका हम 24 आवर के प्राइस फ्लक्चुएशन की बात करें तो ये आपको 0.58 से लेके 0.62 के रेंज में देखने को मिलता है। माइनर से जोन में फ्लक्चुएशन है, पर जब मार्केट में अच्छी वॉल्यूम आएगी तो इसका प्राइस अपनी रिकवरी कर सकता है। मार्केट कैप 2 बिलियन के ऊपर है। 24 आवर में इसके ट्रेडिंग वॉल्यूम दो सौ सत्तावन मिलियन की है। अभी इसके ट्रेडिंग वॉल्यूम कम है, पर ट्रेडिंग वॉल्यूम जैसे जैसे बढ़ेगी इसका प्राइस ग्रो करेगा और इसका जो मार्केट कैप है वो भी बुल मार्केट में आपको 8 से 10 बिलियन का देखने को मिल सकता है। अगर इसका हम सप्लाई की बात करें तो सर्कुलेटिंग सप्लाई 3 बिलियन के ऊपर है, टोटल सप्लाई मैक्सिमम सप्लाई 10 बिलियन है, सप्लाई फिक्स है, तो डिमांड के अकॉर्डिंग प्राइस ग्रो करेगा, क्योंकि इससे ज़्यादा मार्केट में इसकी जो सप्लाई है वो आ नहीं सकती। अगर इसके हम इन्फो की बात करें तो इसके इन्फो में आपको इसकी वेबसाइट मिल जाएगी, जहां विजिट करके आप इसके फंडामेंटल के बारे में रीड आउट कर सकते हैं। इसके कम्युनिटी में आप इसके ट्विटर हैंडल, टेलीग्राम, डिस्कॉर्ड को ज्वाइन कर सकते हैं फर्दर अपडेट के लिए। अब देखिए, अगर आप मुझे लॉन्ग टाइम से फॉलो कर रहे होंगे तो मैंने आपको बताया था कि रिकवरी के साथ जो ARB का टारगेट होगा वो आपको 1.5 का, 1.7 का, 2.1 का देखने को मिलेगा। तो इन सारे टारगेट को हमने पास्ट में अचीव कर लिया है। इसका जो ऑल टाइम हाई है वो 2.34 का लगा था। तो सबसे पहले अब हम रिकवरी के साथ इसको हिट करेंगे, उसके बाद से आपको एक नया ऑल टाइम हाई मिल सकता है जो कि बुल मार्केट में ही मिलेगा। अगर एक्सचेंज की बात करें तो इसकी लिस्टिंग आपको हर एक एक्सचेंज पे मिल जाती है, जिस मर्जी एक्सचेंज से आप इसकी बाइंग कर सकते हैं। अब मैं आपको लेके चलता हूँ ट्रेडिंग व्यू पे, देखते हैं arbitrum के मूवमेंट को। तो आप देख सकते हैं पहले हमने ARB का डेली टाइम इंटरवल लिया हुआ है और डेली के अकॉर्डिंग जो हमारा सपोर्ट है वो आपको एक स्ट्रेट लाइन देखने को मिलता है, जो रेजिस्टेंस है वो ट्रेंड लाइन है। प्राइस एक्शन इसी के बिटवीन में मूव हो रहा है और जब भी आपको ऐसा सिनेरियो दिखे इसका मतलब होता है कि यहाँ पर डिसेंडिंग ट्रायंगल का पैटर्न फॉर्म हो रहा है। अगर हमें सपोर्ट से रिकवरी देते हैं तब भी जो हमारा टारगेट होगा वो इस टारगेट से नीचे होगा, मतलब रिकवरी के साथ हम 0.73 के रेंज को टच कर सकते हैं, पर इसके बावजूद भी मार्केट में करेक्शन ही आएगा, क्योंकि जो ये डिसेंडिंग ट्रायंगल है इसमें हम मैक्सिमम टाइम अपने सपोर्ट को ब्रेक करते हैं। अब जब भी आपको ऐसा सिनेरियो दिखे तो पहली जो बाइंग है ना आपकी वो यहाँ पे हो जाएगी सपोर्ट पे। उसके बाद से हम मॉनिटर करेंगे, अगर हम इस लेवल को एज ए रेजिस्टेंस यूज़ करते हैं तब आप डीसीए करेंगे 0.40 के रेंज में जाके या 0.50 के रेंज में। अगर आप 0.40 का लेवल रखेंगे तो वो बेस्ट रहेगा, क्योंकि अभी भी अगर आप डेली के अकॉर्डिंग arbitrum को देखेंगे तो कोई खास वॉल्यूम नहीं है इसमें। जितनी भी कैंडल्स हैं ऑलमोस्ट आपको डोजी टाइप कैंडल देखने को मिलती हैं, तो करेक्शन अभी इसके प्राइस में और आ सकते हैं। सितंबर तक आपके पास अपॉर्चुनिटी है और मार्केट में धीरे धीरे इसकी सप्लाई बढ़ रही है, तो डिमांड है नहीं, सप्लाई बढ़ेगी तब भी इसका जो प्राइस है वो एक बॉटम लगा सकता है। जिन लोगों ने फ्यूचर में लॉन्ग ओपन करा है arbitrum में, उनका एसएल जो है वो 0.3 के नीचे होना चाहिए अगर आप लोगों ने सेफ होना है, क्योंकि अनएक्सपेक्टेड अगर मार्केट में सप्लाई बढ़ती है तो एक लिक्विडेशन का मूव आ सकता है डाउन साइड में, उससे आपने बच के रहना है। तो होपफुली आपको डेली टाइम इंटरवल अच्छे से समझ आ गया होगा। अब अगर इसके हम वीकली टाइम फ्रेम की बात करें तो देखिए ARB को हम काफी देर से मॉनिटर कर रहे हैं। करेक्शन वाइज जब हमें 0.75 का रेंज मिला था तो हमारी पहली बाइंग हुई थी, और इसके बाद से मैंने आपको बताया था कि रिकवरी के साथ आपका जो टारगेट मिलेगा वो मिलेगा 1.3 का, 1.5 का, 1.7 का, 2.1 का। तो हमने इन सभी टारगेट को अचीव करा, उसके बाद आपको यहाँ करेक्शन देखने को मिलता है। अब हमारे EMAs में आपको वीकली के अकॉर्डिंग बेयरिश क्रॉसओवर देखने को मिलता है, जो कि इंडिकेट कर रहा है कि हम डाउन ट्रेंड में हैं और आपको लोअर लो लोअर हाई का मूवमेंट मिलेगा। तो अब जो लोअर लो बनेगा वीकली के अकॉर्डिंग वो बनेगा 0.42 के रेंज में। तो आप अगर पेशेंस के साथ यहाँ पे एंट्री बनाएंगे तो बेस्ट अपॉर्चुनिटी से आप बाय कर सकते हैं इसको। ओवरऑल अगर हम रिकवरी वाइज टारगेट की बात करें तो पहला टारगेट होगा 0.73 का, उसके बाद से 0.92 का, और इसके बाद से जितने हमने ये वाले टारगेट मार्क करे हैं ये सारे के सारे टारगेट हमें फर्दर फ्यूचर में देखने को मिल सकते हैं। पर जब तक हम डाउन ट्रेंड में रहेंगे, हमारी EMS का डायरेक्शन डाउन साइड में रहेंगी, तब तक आपको करेक्शन ही देखने को मिलेगा। रिकवरी के लिए जरूरी होगा कि सबसे पहले हमारे EMS का डायरेक्शन अप साइड में है और ट्रेंड का रिवर्सल हो, तब आपको अच्छी रिकवरी मिल सकती है, और ये आपको देखने को मिलेगा अक्टूबर के बाद। तो होपफुली आपको ये वीडियो का अपडेट अच्छे से समझ आ गया होगा, एंट्री रेंज आपको समझ आ गई होगी, टारगेट आपको समझ आ गया होगा। इन केस अगर आपने गलती से हाई प्राइस में बाय करा है arbitrum को, तब जो आपका डीसी है ना वो 0.40 के नीचे होना चाहिए अगर आप सेफ चल के और एवरेज करना चाहते हैं तो। तो अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लगते हैं प्लीज़ वीडियोस को लाइक किया कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं आपसे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।